प्रिदेश के अमरोहा जनपत के गजरौला में राज्यपाल अनन्दी बेन पटेल के कारिक्रम में गजरौला निवासी एक व्यक्ति ने हंगामा खड़ा कर दिया यह शक्स अपनी मा की पेंशन बनवाने के संबंध में राज्यपाल से मुलाकात करना चाहता था लेकिन पुल राज्यपाल जुबिलेंट फ्रेक्ट्री में उडन खटोला से उतरने के बाद कार द्वारा गजरौला बस्ती में स्थित कस्तूर्वा गांधी विद्याले में निरिक्षन के लिए पहुंची थी जहां पर गजरौला बस्ती के महला नई पूरा के रहने वाले चंदर वनवाना चाहता है और उसकी मां का नाम रामदुलारी है लेकिन समाज कल्यान डिपार्टमेंट में तैनार बाबू से रिश्वत की मांग रखते हैं जिसकी वजह से उसका ओनलाइन फॉर्म रिजेक्ट कर दिया है और वहे काफी परेशान है उसकी कोई सुनवाई नहीं हो पा रही इसलिए वहराज्यपाल उत्तरप्रदेश से मिलने आया था लेकिन यहां से भी उसे भगा दिया गया है परेशान चंदर सेन भगत ने काफी हंगामा काटा जिसके बाद पुलिस ने उसको वहां से आगे नहीं बढ़ने दिया रोरोकर उसने मेडिया कर्मियों को अ हें सब्सक्राइब दो करना मेरा मेरा नाम चिन्दरशन भगत ची से हूं जिए नाइपुरा पुतिनंगर का रहने वाला हूं मामला बता हूं यह मेरी माच्छत प्यासे कर गया हूं उसको कोई पैसा निकाल दिये और मैं चार साल से रोता फिर रहा हूं मेरी माच्छत पैसे कर कि इस मिलने के लिए आए थें करदी आप लोग जो हैं उनके बाद कहा कहा कहां पहुंचे थे प्रवारत की दिसा है यह हिंदुस्तान की दिसा है यह सरकार की दिसा है पिर सासन इतला गंदा है कि बिना निस्वत के बिना दलाली के सुनता ही नहीं है तो अगई की पिलसन नहीं बंदी चार साल हो गए रोते भागते बागते जो लोग समाज कल कल लाण को पैसा देते हैं उनकी पिलसन बंदी हो जिल COMM के फार मैं एक ट्रालिए है आपके पिताजी का नाम का न plots इसेखा एक अ niye नेट पर डालाता हुआ है। अभी जोदोरी करता था मर मजदोरी बेरोजगानूं मजदोरी मिलती नहीं मैं बेलदारी करता था 55 साल उमर है मेरे अब शरीर ठख चुका है आखोंसे अंदा हो चुका हूं किज़ कम दीखता है नहीं पड़ा जाता मेरे से आप लोग कितने बेन बाई हो मेरे बच्चे तीन हैं और दो मियामी भी हैं एक मां हम छे यूनिट का परवार हैं